बिस्मिल्ला होटले अजीम डेरी की कल रात में यहां पर कुछ लोगों ने एक अजीम नवेद नाम के शक्स को चाकू मार करके बुरी तरह जख्मी कर दिया है जो अभी इस वक्त ट्रामा सेंटर में एडमिट है उनका इलाज चल रहा है और जो बिलकुल अभी पूरी तरह बिलकुल जख्मी है और बहुत ज़्यादा उनकी हालत खराब है पटलाहोस में हर गली में हर गली को एसी गली नहीं हो रही है और नशे पर यहां के समाजी जो कारे करता है जो वो कभी काफी नशे पर काम करने वाले नशाखोरी किस तरह बंद हो और इस पर बात करते हम एक समाज सुधार के ट्रस्ट के एक फाउंडर है इस बात करते हैं नशाखोरी किस तरह काबू पाया जाए इसके लिए आप लोगों क्या सोचा यह बताई किस तरीके का वाकिया बिसमिल्ला होटा यह आजीम डेरी में कल का जो वाकिया हुआ है इस वाकिया को आप किस नदेरे देखते हैं और किसे इसका पसुरवा ठहराते हैं देखिए के सबसे पहले तो मुझे बड़ा दुख है कि दो तिन लोगों ने मिलकर के एक के इतने समाज सेविक वक्ति को चाकूं से मारा और अभी पहले वो हॉली फैमली में एडिमिट कराया और उन्होंने जब कहा कि इसका इलाज यहां नहीं होगा उन्होंने एम्स में रेफर कर दिया और हम उनके लिए दुआ करते हैं कि वो जल्दी से जल ठीक हो जाएं और अपने घर आएं अपने परिवार में आएं यह जो नसा है ना नसे के लिए हम सबको एक होना पड़ेगा क्योंकि नसा एक ऐसा हो गया आज के टाइम में कि आपने जो का हर महल्या हर गली में नसा है नसेडी जितने भी हैं उनके उपर लगाम कसनी पड़ेगी परसासन को हमारा साथ देना पड़ेगा पिछले चार साल से हम नसे के खिलाब काम कर रहे हैं और काफी हद तक हम लगाम लगा चुके हैं जो खुले आम होता था बैठ कर गए वो अब नहीं हो रहा है मगर हम खुले आम को ही रोक सकते हैं जहां ये सरकार को क्या करना चाहिए जहां ये बिकरा है उसको सिकंजा कसना चाहिए जैसे तैमूर नगर में वहां नसा बिकरा है निजाम-दीन में बिकरा है खिजराबाग भी बिकरा है और जैधपूर में भी बिकरा है जो जाम खोरी हो रही है जहाँ जान नशीं का जो सामान भी करे तो क्या पुलिस को खबर ने होगी इसकी सबको मालूम हैं मालूम होने का बावजू कि खुले हाम छूट देना वह गलत है ना इसको इनको सकगजा कसना ही पढ़ेगा अगर समाज में एक अमन का पैगाम लाना है या अमन रखना है लोगों का जो दिल खोल के घुमना फिरना अच्छा करना है तो नसे को हटाना पड़ा है आज खौफ है नसेडियों से बिलेट रखते हैं चाकू रखते हैं ये लोग अपने साथ हैं और हम तो यह कहते हैं ऐसी घटना आगे ना हो मामला क्या हुआ था मैं मेरे को देखो पक्का तो मैं नहीं बताऊंगा मुझे सुनने में यतना आया है कि इसी बच्चे को ये नसे करने वाले डाट रहे थे या मार रहे थे ये बोलेगे बच्चे को क्यों डाट रहे हैं बच इसी बात को पर अंदर ले जा करके उन्होंने उसको पाप पाप अच्छा ऐसा हुआ कि किसी बच्चे को ये लोग जो नशाख खोर लोग मार रहे थे तो ये जो समास सेवा जो करते है नाजीम नवेद उन्होंने बीच पास आप देगे हर मैसा इनके पास चाकोर बिलेड तो हमेसा ही होते हैं इनके पास और रात को मुझे साड़े ग्यारा बजे एक कॉल आई तो मैं बटला बसी स्टेंट पे जो ग्रामी सेवा है उसके अंदर आठ लड़के बैठे हुए परदा डाल करके जिसका वो ग्रामी साथ जंग में शर्क होना करोंसिलर विधाय कि ईन लोगों बी तो इलम होगा इस बात लोगu भी पता होगा यहां न desar खोरी來到 कहां नशे के सौमान टिक्ते हैं वह और इंन लोगोंने कुछ करने नह keंको मालुम है कहा क्या हो रहा है इनको सामने आना चाहिए और नकड़ सभा करनी चाहिए दिप क्यों को नशाख घॉरी ऐसी चीज दरशाखो आपको बता दू इससे जो है हमारी आने वाली जुद गश्ञां कि सा कहां होगी हम अपनी ऑउलाद की तरभियत हम अपने भषर किस तरह कर पाएंगे हम अपने बच्कों को घो से में में गध्या याँ जाने कभिने जांगे गर से बाहर निकलने दो ईनका असर नहां पड़ें बहुत ज्यादा करहाई परिशानी की बाते और बहुत ज्यादा इन पर गोर करने की बाते क्योंकि अगर इस पर काबू नहीं पाया गया तो इसका आसर हमारे बच्चों पर बढ़ेगा बिल्कुल इस हेंडर परसंट यह हमारे चोटे-चोटे बच्चे यह कल इनके घरों तक पहुंच जाएगा नसा पिर क्या करेंगे लोग आज वक्त है आज सामने आ जाए और इसको कॉपरेट करें सायोग करें नसा के खिलाफ और जंग इसमें सरीख हो तभी हम नसा आज देखने को यहीं मिलता चोटे-चोटे लड़के सिगर्ड पी रहें जो सूंगने की ट्यूब आती है ना उसे पिले जो घर के पैरेंस है उन्हें अपने बच्चे के उपर नजर रखनी चाहिए इन चीजों का असल जिम्मदार आप किसको मानते हैं आखरी में यह बात कह करके बात खतम करते हैं देखिए जिम्मेदारी इसके उपर तो परसासन की है जब परसासन कसके इस पर लगाम कस खोड़ी शोशल वर्क करते हैं तो इसलिए मैंने आप से यह बात करी क्योंकि आप जमीनी इस तरफे आगे काम करते हैं इस पर आप क्यों महिम ने चला रहे इस पर आपकी मेहनत क्यों नहीं होनी चाहिए देखिए यही देख करके आज हमारी जामिया नगर के सच्चो साब सतीष कुमार जी से हमारी मीटिंग है उन्होंने खुद का मीटिंग करो और वह बहुत अच्छा अभी वह नहीं आए हैं उन्हें ज्यादा तर एरिये का भी मालूम भी नहीं है और मालूम कर रहे हैं अभी दो महिने में उन्होंने बहुत कुछ करा है लगाम कसरें आने वा गर इस पे काबू नहीं पाया गया तो इससे पूरा इलाके के हर बच्चे इससे पिलित होंगे और हर घर से नशाखोरी आम हो जाएगा और इससे आने वाले नसलों के लिए तबह कुन बात होगी और बरबादी वाली बात होगी क्योंकि हमारे बच्चों पे इसका असर करें बहुत बहुत शुक्रिया जै हिंद जै भारत